बसपा के कारिकरताओं को देख करके पुरिस इच्छक काराले के पाल भाई साब एक पल के लिए महरान हो गए और खास्तोर से जब इनकी और से ये कहा गया कि कारवाई की जाए, मुकदमा दज किया जाए और ना जाने क्या क्या और बाई साब सिकायती पत्र ऐसा वैसा नहीं दिया गया है, सीधे बाराबंकी जंपत के भाजपा के वरिष्ट नेता और यू कह लिजे कि बाराबंकी जंपत के पूर्व चेर्मैन ने चुके नगर पालिका के बाई साब बात तो समझी गया होंगे कि रंजीत बहादूर सिर्वास्तों के खिलाफ कारवाई की मांग की जा रही है, अब किसलिए आप गुदिश सुन लिजे कि आरपी गौतम क्या कह रहे हैं कि लाला रंजीत बहादूर सिर्वास्तों का राजनेतिक अस्तित जो है बिल्कुल समाप्त हो गया है इसे वे प्सक्रावास्तों वेज्ड़नेतिक अस्तित को कायम रखने के लिए चर्चा में आने के लिए। कि जहां सब्सक्राशा प्लावास्तों करने के लिए इसतरह से गळत बयान बाजिक अक्सर लो करते हैं। असकान पर भी कि इनको कहीं निस्तित रुपसे इनको आगरा में जाकर भरते को करके अपना लेना चाहिए मैं समझता हूं तभी या तो यह गहरा करके उधरत से अपने मनोबिर्ति को सही करने के लिए यह वगरा करना चाहिए जिससे कि इनकी मांसी संतुलिन का सही देशा है क्या लगते हैं आपको प्रसासन काहे कारवाई नहीं करें इनके बातों पर यह दो देहार लेगी आप जानते हैं कि इस समय सरकार में पूरता सिगुंडा राज कायम है प्रसासन गुंडे माफिया सरकार के सरचर में कहीं न कहीं पल रहे हैं निश्य दूर्प से उसी का यह नतीजा है वन्हाई इस तरह एक बयान आते रहते हैं तमाम बयान देते रहते हैं प्रसासन के खिलाब कारों है करिकेर को जेल भेज देना चाहिए था और हम लोग वहीं उमीद से आज अभी कुटवाल साब से मिलने गए थे कप्तान साब से भी हम लोग पर जो बस्पा का प्रतिनीधी मंडल मिलने के लिए आया था और भाई साब पूरा बस्पा का प्रति अच्छे नहीं अटे क्या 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 डाला ये तो आपने सुरी लिया फिलाल कुल मिलाकर यही है क्या आगे होता क्या यही देखना है पर फिलाल बारबंकी जंपस्में उन्ता फदेश के लिए ए बेन ने श्टेटी फूर्ट की पेरा रिपॉर्ट और इस तरह की तबदार अच्छान को सब्सक्राइब करें वीडियो पसन आई होंगी तो शेयर करना मन दूलीगा